3-2 के डारेक्टर अमर कोशिक अब वेंपायर को मेडी थामबा का निर्मान करेंगे जिसकी शूटिंग मेडोग सूपरनेचरल उन्वर्स की हिस्से के रूप में दो महीने में शुरू होने वाली है कि वरुन धवन स्टारर वेडिया 2 की स्क्रिप्ट पर काम चल रहा है जबकि वेस 3-2 की सफलता को इन्जोई कर रहे हैं तो बात करते हैं आगे वीडियो में कि उनकी ये नई फिल्म किस एक्टर के साथ आने वाली है और उन्होंने किस एक्टर को चुना है तो वीडियो को एन तक जरूर देखना है और अगर आपको वीडियो पसंदा है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना प्लीज सब्स्क्राइब तो आट चैनल वेल्कम गाईज मैं हूँ कोमल और आप देख रहे हो स्टूडियो एडा फिल्मेकर आमर कोशिक इन दिनों अपने फिल्म स्ट्रीटों के सफलता का स्वाद चुक रहे है तहर दिल से शुक्रिया करता हूं आप जिनों ने फिल्म देखी और जिनों ने उसको जैसे मेसेज़े आपने मुझे बेजे ट्टर पर डाले इंस्टर ग्राम पर जहां भी डाले जो आप बोल वहां कि बहुत दिन बाद हाँ हूं बहुत दिन बाद बाद दिने में जाने क कुमार राउ श्रधा कपूर जैसे सितारे नजर आए इस मूवी की सक्सेस के तूरंत बाद अमरकोशिक के अगली फिल्म के बारे में भी बात चल रही है इस बार वो वैंपार कोमेडी मूवी बनाने जा रही है जिसमें आयूश मान पुराना होंगे इसकी शूटिंग अग अगली फिल्म का नाम थामबा है इसमें आयूश मान खुराना लीड रॉल में होंगे और यह मेडोग सुपरनाशनल यूवर्स की पहली वैंपार कोमेडी होगी और इसकी दो मधीनों में शूटिंग भी स्टार्ट कर दी जाएगी स्ट्री टू सरकटे का आतंग की बात करे है यह मेडोग सुपरनाशनल यूवर्स की पांचवी फिल्म है जिसमें राजकुमार राव श्रद्धा कपूर पंकस रिपाठी अभिषेग बेनर जी और अपार सिक्ति खुराना नजर आए इस पहले इस यूवर्स में स्ट्री भूही भेडिया और मुंजिया बन चुकी ह स्टी टू ने सिनिमा घरों में खुद धमाल मचा रखा है पचास करोड के बजट में बनी इस फिल्म ने 15 अगस्दू हज़ा चोबिस से लेकर अब तक 500 करोड का कलेक्शन कर लिया है वल्वाइड कलेक्शन की बात करें तो इसने 705 करोड का आंकडा छू लिया है और अब यह होगा कि उनकी थामबा मूवी कब रिलीस होगी और इसमें हमें क्या नया देखने को मिलेगा तो इस वीडियो में बस इतना ही और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूला और हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आप अमर कोशिक और आयूशमान खुराना की इस मूवी के लिए कितने एकसाइटीड है और अगर आप ऐसी नई अपडेट रेखना जाते हैं तो चूरी अड़ा को सब्सक्राइब जरूर कर ले धन्यवार